नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा Chart Analysis चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बात करने वाला हूं कि बाजार में किस तरीके से हलचल हुई, किस तरीके से बाजार आज इतना नेगेटिव ओपन होने के बाद उसने काफ़ी अच्छी रिकवरी करी। इसके साथ साथ दोस्तों आज मैं बात करूंगा Cipla के बारे में कि Cipla हम काफ़ी दिनों से आपको बोल रहे थे शॉर्ट करिए, क्योंकि उसमें कुछ खास तरीके के पैटर्न देख रहे थे हम, और आज Cipla में दोस्तों टारगेट भी आया, उसके बारे में भी दोस्तों रिव्यू करेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों जो लास्ट में बाजार में रिकवरी हुई है और उसमें देखेंगे हम कि किस तरीके से चार्ट पे कौन से पैटर्न बने थे, तो दोस्तों उसको भी अच्छी तरीके से समझेंगे। तो ये वीडियो जो है दोस्तों पूरी तरीके से एजुकेशनल है, इसको शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से जाके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा, जिससे जब भी हम कोई आगे वीडियो अपलोड करेंगे तो सबसे पहले वो वीडियो आपको मिलेगी। तो चलो दोस्तों अब इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले लेके जाऊंगा मैं आपको अपने Telegram Channel पे। Telegram Channel पे दोस्तों इसलिए मैं आपको लेके जा रहा हूं क्योंकि जब भी हम कोई पोस्ट करते हैं तो लाइव मार्केट में Telegram Channel पे ही पोस्ट करते हैं। मेरा एक चैनल है जो कि पब्लिक है, जो सबके लिए फ्री है, तो आप क्या करिए इस Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जाना है और लिखना है यहाँ पे Chartanalysis, ये है Chartanalysis, यहाँ पे जाना है, ये लोगो हमारी पहचान है, इसको जाके जल्दी से जाके सर्च पे जाके से ज्वाइन कर लीजिए। इस सर्च पे जाके आपको लिखना है Chartanalysis और इसको आप ज्वाइन कर लीजिए, जिससे लाइव मार्केट में आपकी अर्निंग के साथ साथ आपकी लर्निंग भी बनी रहेगी और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब मैं दोस्तों बात करूंगा आज के बारे में कि आज हमने कौन सा स्टॉक रिकमेंड किया था, बट उससे पहले दोस्तों बात करूंगा मैं Cipla के बारे में। Cipla कई दिनों से बोल रहे थे हम कि शॉर्ट करिए, और आज मॉर्निंग में भी मैंने मैसेज किया था कि, कि Cipla में अपनी नज़र बना के रखे। आज मॉर्निंग में मैंने मेंशन कर दिया था Cipla, Tata chemical और ओर फार्मा, ये तीन स्टॉक थे जो मैंने कल की वीडियो में बोला था कि आप शॉर्ट कर सकते हैं। तो बात करेंगे दोस्तों Cipla के बारे में, इसके अलावा और भी स्टॉक के बारे में आपको बताऊंगा, बट मैं Cipla के बारे में आपको बताता हूं। Cipla में दोस्तों कुछ खास तरीके के पैटर्न देखने को मिल रहे थे, जो मैं काफी दिन से बोल रहा था कि Cipla में हमें टॉप पे कुछ दिख रहा था। क्या दिख रहा था अब मैं इसके बारे में दोस्तों आपसे जिक्र करना चाहूंगा। वैसे आपने अगर मेरी पुरानी वीडियोस देखी हैं तो आप इसको बहुत अच्छी तरीके से समझ लेंगे, बट अगर आप नए हैं तो इसको दोस्तों बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं Cipla के बारे में आपको बताता हूँ। Cipla जो आज इसने लो बनाया है वो बनाया है 566 का, और Cipla दोस्तों जो हम बेच रहे हैं, जो हमारा सेलिंग का लेवल है वो दोस्तों है हमारा छह सौ दस रुपये से। छह सौ दस रुपये से दोस्तों हम Cipla बेच रहे हैं, और आज हमने जो Cipla बुक करा है वो 568 के आसपास दोस्तों हमने बुक करा है। तो Cipla में क्या था दोस्तों इसके बारे में जानेंगे। Cipla को हम रिव्यू करते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए, यहाँ से Cipla चलना चालू हुआ था, 368 से Cipla चलना चालू हुआ था, और बाजार में देखेंगे कि जब बाजार में बॉटम बने थे तो बॉटम के बाद Cipla एक ऐसा स्टॉक था जो बहुत तेजी से इसने रिकवरी करी थी। तो Cipla ने बहुत तेजी से रिकवरी करी थी और उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे आप देखेंगे ये एक गैप बना था, यहाँ पे देखेंगे ये एक गैप बना था, और ये जो गैप था दोस्तों अगर मैं बात करूंगा तो ये बुलिश कैंडल का जो हाई था वो हाई था दोस्तों पाँच सौ उनतीस रुपये का।
530 के आसपास गैप बना था और इसकी जो ओपनिंग थी वो 570 के आसपास थी। तो 530 और 570 यानी कि 40 पॉइंट्स का दोस्तों इसमें गैप बना था। यहाँ पे देखिए अब हुआ क्या, यहाँ पे गैप बनने के बाद ये क्या हुआ, काफी दिन से कंसोलिडेट हो रहा था। इसको दोस्तों बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, काफी दिन से क्या हो रहा था, कंसोलिडेट हो रहा था। ये मैं जो चार्ट दिखा रहा हूं दोस्तों आपको डेली का चार्ट है, मैं यहाँ लिख देता हूं ये डेली का चार्ट है, ठीक है, जिसमें दिन में एक कैंडल बनती है। अब हुआ क्या, काफी दिन से कंसोलिडेट हो रहा था और उसके बाद Cipla ने हाई बनाया कितना, 632 का, छह सौ बत्तीस रुपए का दोस्तों Cipla ने हाई लगाया, छह सौ बत्तीस रुपए के आसपास का हाई लगाया। और उस टाइम इसने एक कैंडल बनाई जिसको बोलते हैं, यहां पे लिख देता हूं शूटिंग स्टार, यहां पे शूटिंग स्टार। शूटिंग स्टार के बाद नेक्स्ट कैंडल बेरिश थी और इसका जो लो था ब्रेक हुआ था वो हुआ था 593 पे। अब 593 पे क्या हुआ था, इसका लो ब्रेक हुआ था और उसके बाद Cipla ने वापस से दोस्तों हाई लगाया कुछ छह सौ पच्चीस रुपए के आसपास। ये जो बेरिश कैंडल है इसका हाई जो था वो छह सौ बाईस रुपए के आसपास का, छह सौ बाईस रुपए पिचहत्तर पैसे का यहाँ पे इसने हाई लगाया। अब ये यहाँ पे जब गया था तो यहीं पे हमारी नजर थी और यहीं से हम दोस्तों वीडियो बनाना है, इसके ऊपर हमने स्टार्ट कर दिया था कि Cipla को आप बेचिए। हमने 622 पे ही बेचा था, 615 पे बेचा था, 610 पे बेचा था और जो भी हम ट्रेड बना रहे थे वो इंट्राडे में ट्रेड बना रहे थे। अब हुआ क्या, यहाँ पे हमने शॉर्ट बनाया, यहाँ पे भी कंसोलिडेट, यहाँ पे भी कंसोलिडेट, मतलब एक ही रेंज में ये काफी दिनों से दोस्तों ये स्टॉक घूम रहा था। मैं इसको एक बार दोबारा से आपको बताता हूँ, ये यहाँ पे देखिए काफी दिन से इस रेंज में घूम रहा था। शूटिंग स्टार हमें ऑलरेडी यहाँ पे मिल गया था, ये पूरा कंसोलिडेशन जोन था, इसके साथ साथ यहाँ पे गैप बना हुआ था। और अगर बात करें हम डाइवर्जेंस की तो यहाँ पे हमें नेगेटिव डाइवर्जेंस भी दिख रहे थे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नेगेटिव डाइवर्जेंस, किसमें, Cipla में। और यहाँ पे डबल टॉप पैटर्न भी बना हुआ था। अब यहाँ पे दोस्तों हमने क्या करा, यहाँ पे अपनी पोजीशन शॉर्ट बनाई। मैं कई दिनों से बोल रहा हूं कि अगर बाजार एक तेजी के बाद अगर कंसोलिडेट होता है और वहां पे Candlestick pattern भी बनता है और नीचे डाइवर्जेंस है, तो डाउ के अकॉर्डिंगली, डाउ थ्योरी के अकॉर्डिंगली उसको बेच के चलिए, वो बहुत तेजी से गिरने वाला स्टॉक है। हमने क्या करा, यहीं पे इसको शॉर्ट बनाया और काफी वीडियो में बोल रहे थे कि शॉर्ट करके चलिए, शॉर्ट करके चलिए। और उसके बाद दोस्तों इसने जो लो बनाया वो बनाया 568 का। तो Cipla का गिरने का रीजन क्या था दोस्तों मैंने आपको बता दिया। और ऐसा नहीं है जो हम बताते हैं तो हवा में बातें करते हैं या फिर हम कोई कथा कहानी सुनाते हैं। पहले तो बताना चाहता हूँ कि ये जो चैनल है ये कथा कहानी या फिर मोटिवेशन वाला चैनल नहीं है कि बैठ के हम कोई बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं और उस तरीके का चैनल नहीं है। हम यहाँ पे जो भी बताते हैं वो फैक्ट्स के साथ बताते हैं जिसमें कुछ लॉजिक होता है और हम बात करते हैं साइकोलॉजी की और चार्ट की। और इसके साथ साथ ये जो चैनल है उन्हीं लोगों के लिए है जो technical analysis सीखना चाहते हैं। जो इस चैनल की जो ऑडियंस है वो पूरी तरीके से जेन्युइन है और वो ऑडियंस वो है जो ट्रेडिंग करना चाहती है और ट्रेडिंग में पैसा कमाना चाहती है, कथा कहानी सुनना नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हमने सिर्फ आपको बताया है, इसमें हमने ट्रेड भी लिया है।
तो मैं यहाँ पे अपने Telegram Channel पे जाता हूँ और जब हमने Cipla में बताया था कि आप अपनी पोजीशन शॉर्ट करें, तो हम काफ़ी दिन से शॉर्ट कर रहे हैं और आज हमने Cipla में खुद एक ट्रेड बनाया था। मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा अपने ट्रेड के बारे में। आज हमने मॉर्निंग में 586 पे आज 2000 शेयर सेल करे थे किसके, Cipla के, आज मॉर्निंग में, और इसको बुक करा 568 पे। जो इसका लो बना था वहीं पे ही इसको बुक करा। और आज का जो Profit है दोस्तों मेरा पैंतीस हज़ार नौ सौ रुपये का है, यानी कि मान के चलिए छत्तीस हज़ार रुपये का आज मैंने Profit लिया किसमें, Cipla में। और 2000 शेयर हमने सेल करे थे और पूरा का पूरा जो Profit राइडिंग थी वो पूरा Profit राइड करा और आज हमें जो Profit आया वो छत्तीस हज़ार रुपये का Profit आया किसमें, Cipla में। तो ये Profit दिखाने का रीज़न क्या है दोस्तों, उसके बारे में बात करना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है कि हम आपको सिर्फ बताते हैं, हम उसमें खुद भी ट्रेड करते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको बता दिया, हवा में बात कर दिया, ऐसा नहीं है, हम खुद भी उसमें ट्रेड कर। और आशा करता हूं दोस्तों कि आपने भी Cipla में ट्रेड करके अच्छे पैसे कमाए होंगे। इसके अलावा और भी स्टॉक थे जो हमने रिकमेंड करे थे, जैसे टाटा केमिकल और ओरो फार्मा। ओरो फार्मा में स्टॉप लॉस कट गया, बट दोस्तों टाटा केमिकल में हमने पोजीशन बनाई थी सेल की, और टाटा केमिकल का दोस्तों चार्ट दिखाते हैं हम आपको। तो टाटा केमिकल में भी आज पैसे मिले हैं। टाटा केमिकल ने जो लो बनाया है वो दो सौ अस्सी रुपये पैंतीस पैसे का लो बनाया है। तो हमने टाटा केमिकल को जो शॉर्ट किया था, यहाँ पे देखेंगे तो टाटा केमिकल भी हम शॉर्ट करा रहे थे। तो कल की वीडियो में भी टाटा केमिकल हमने बोला था कि आप सेल करिए, तो हमने भी इसको शॉर्ट किया था 286 के आसपास और इसको हमने बुक करा 282 के आसपास। तो हमें टाटा केमिकल में पैसे आए, बट हमें एक जो स्टॉक है ओरो फार्मा उसमें हमारा स्टॉप लॉस कट गया था। बट दोस्तों ये गेम का पार्ट है, ऐसा नहीं है कि हर स्टॉक में टारगेट आएंगे। तो दोस्तों आज हमने Cipla में पैसे कमाए, इसके साथ साथ हमने टाटा केमिकल में ट्रेड करके पैसे कमाए। इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे स्टॉक थे जो हमने आज रिकमेंड करे थे आपको अपने Telegram Channel पे। एक था भारती एयरटेल, भारती एयरटेल आज नहीं चला, हमने सोचा था कि ये इसमें सेलिंग की पोजीशन बनेगी, बट ये नीचे नहीं आया। इसके अलावा दोस्तों हमने बीपीसीएल बोला था बाइंग करने के लिए, लास्ट में जो तेजी आई थी मार्केट में बीपीसीएल बोला था बाइंग करने के लिए, बीपीसीएल भी नहीं चला। बट इसके अलावा हमने एक स्टॉक और था जो लास्ट में आपको बताया था, वो था सीईएससी। सीईएससी में अगर आप देखेंगे 596 पे, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे एक पैटर्न बना था जिसको बोलते हैं दोस्तों बुलिश हैरामी पैटर्न। और बुलिश हैरामी के साथ साथ हमने बोला था इसको बाइंग करिए, और उसके बाद दोस्तों ये स्टॉक काफ़ी अच्छा चला और आज हमने सीएससी में भी ट्रेड करके कुछ छः हज़ार पाँच सौ तरतालीस रुपये का यहाँ पे Profit लिया था। तो सीएससी हमने लास्ट में आपको बताया था बाइंग करने के लिए, ये स्टॉक चला। तो आज बाजार में जो मूवमेंट थी वो मिक्स मूवमेंट थी, बाजार गिरा भी था, बाजार बाद में चढ़ा भी था, तो हमने सेल करके भी पैसे कमाए और हमने बाय करके भी पैसे कमाए। तो सीईएससी का जो स्टॉक है वो मैंने लास्ट में लिया था और उसमें मुझे कुछ जो Profit हुआ वो साढ़े छः हज़ार रुपये के आसपास का Profit हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पे आज हमारे जो ट्रेड थे वो हमने आपको बताया, Cipla के बारे में आपको बताया कि किस तरीके का पैटर्न बना था उसमें और किस तरीके से उसमें टारगेट आया, टाटा केमिकल के बारे में बताया। इसके अलावा ओरो फार्मा में हमारा स्टॉप लॉस कटा था उसके बारे में डिस्कस किया आपसे। लास्ट में हमने सीईएससी को बोला था कि बाइंग करने के लिए, उसमें भी दोस्तों पैसे आए। तो दोस्तों यहाँ पे अब मैं आपसे कुछ निफ्टी के बारे में कुछ डिस्कस करना चाहूँगा। निफ्टी के बारे में आपको निफ्टी का चार्ट आपको दिखाता हूँ। तो निफ्टी का चार्ट को हम समझेंगे निफ्टी ऐसा क्या लग रहा है निफ्टी में कि किस तरीके से पोजीशन बनाए।
पहली बात तो दोस्तों आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आप टेक्निकल एनालिस्ट हैं तो बीइंग अ टेक्निकल एनालिस्ट सबसे ज़्यादा जो आपको रिलाई करना है वो आपको अपने चार्ट पे रिलाई करना है। चार्ट को ही आपको अपना भगवान मानना है, उसी की पूजा करनी है। कई लोग ऐसे हैं जो मैं कई दिनों से सुन रहा हूँ, कोई कह रहा है जी निफ्टी छः हज़ार रुपये आ जाएगी, कोई कहता है जी पाँच हज़ार रुपये आ जाएगी। तो कुछ लोग इस तरीके की बातें कर रहे हैं, उनको मत सुनिए, वो ज़्यादा बेटर है आपके लिए। क्योंकि देखिए सबसे बड़ी बात क्या, अगर आपको कोई कह रहा है कि निफ्टी छः हज़ार आ जाएगी तो उससे सबसे पहले आपको क्या पूछना है, आप ये बताइए कि भैया तुम्हारा स्टॉप लॉस क्या है। एक ट्रेडर होता है उसको क्या चाहिए, उसको स्टॉप लॉस चाहिए, उसको टारगेट की बात अलग है। कोई कहता है चार हज़ार रुपये की, ऐसे ऐसे लोग ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं कि भाई चार हज़ार आएगी, सब कुछ खत्म होने वाला है। इतनी नेगेटिविटी मार्केट में फैली हुई है, अगर इतनी नेगेटिविटी मार्केट में रहेगी तो दोस्तों अगर आप इन्वेस्टमेंट भी करना चाहेंगे ना तो मार्केट में तो इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे। कोई भी आपको कुछ कहता है ना, उससे सिर्फ एक चीज़ पूछो, भाई अपना स्टॉप लॉस बता दो। मैं कह रहा हूँ कि निफ्टी का रेट यहाँ पे चल रहा है ninety two hundred, ninety two hundred का निफ्टी का रेट चल रहा है। कोई कहता है जी मार्केट आ जाएगी पाँच हज़ार, उसे पूछो भाई मैं स्टॉप लॉस क्या है, आप स्टॉप लॉस पूछ लीजिए। अगर मैं यहाँ पे सेल भी कर देता हूँ, अगर मैं पाँच हज़ार का छोड़ो मैं सात हज़ार पे भी बुक करता हूँ, बट मुझे बताओ ऊपर तक ये कहाँ तक जा सकता है जहाँ पे मैं स्टॉप लॉस बुक करूँ। क्या होता है ना, मार्केट में बोलना बड़ा आसान है कि यहाँ से निफ्टी चौदह हज़ार चल जाएगी, कोई का छः हज़ार चल जाएगी, बट एक चीज़ अगर मैं बोलूँ, क्या उस आदमी ने खुद का कोई ट्रेड बनाया है उसमें? अगर वो कहता है निफ्टी चले जाएगी, क्या उसने खुद शॉर्ट किया हुआ है? सबसे पहली तो सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, इसको आपको समझना पड़ेगा। दूसरों के कहने पे ट्रेड बनाने से पहले आप ये तो समझे क्या वो खुद ट्रेड कर रहा है, वो खुद कोई ट्रेड बना रहा है, पता चला वो खुद तो ट्रेड कर नहीं रहा, वो आपको ट्रेड बता रहा है। तो दोस्तों ऐसी गलती मत करिए। तो इस चैनल के माध्यम से मैं आपको सिर्फ वही चीज़ें बताता हूँ जो मार्केट में काम करते हैं, और उसमें मैं खुद भी ट्रेड करके आपको दिखाता हूँ। जो मेरा लॉस होता है, जो मेरा Profit होता है, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो दोस्तों एडवांस technical analysis सीखें। अगर आप एडवांस technical analysis सीखेंगे जिसके तहत आप इंट्राडे, swing trading और पोजिशनल ट्रेड बना सकें। तो यहाँ पे दोस्तों मैं डिस्कस करना चाहूँगा अपने कोर्स के बारे में। कई लोग कहते हैं जी आप मार्केटिंग करते हैं अपने कोर्स की, बट मैं बोलना चाहूँगा कि मेरा 12 साल का एक्सपीरियंस है मार्केट में। मैं कल नहीं आया हूँ मार्केट में, या मैं एक साल पहले नहीं आया हूँ, मैं 12 साल से मार्केट में काम कर रहा हूँ। 12 साल से मैं TechnicalanAlysis पे काम कर रहा हूँ और खुद की ट्रेडिंग भी करता हूँ और 11 साल से पढ़ा रहा हूँ। मैंने दिल्ली, मुंबई, जयपुर, अहमदाबाद कई जगह मैंने क्लासेस दी हैं और काफ़ी वर्कशॉप्स करे हैं मैंने, और बहुत बड़ी-बड़ी जगह जाके मैंने लोगों को पढ़ाया भी है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं बात करना चाहूँगा, मेरा कोर्स है जिसमें 28 वीडियोस है, 10 आवर्स का कोर्स है, ये प्री रिकॉर्डिंग वीडियोस हैं इसमें, वो आप देखिए, उसको आप देख के समझिए। और दोस्तों ये कहना चाहूँगा, उसमें candlestick pattern, chart pattern, indicator, ये बिल्कुल एडवांस तरीके से समझाया है मैंने। बेसिक से एडवांस लेवल का कोर्स है, इतने आसान तरीके से मैंने कोर्स बनाया है कि जिसको TechnicalanAlysis का टी भी नहीं पता होगा वो भी इस कोर्स को बहुत अच्छी तरीके से कर सकता है। और इसको करने के बाद अपनी एक्यूरेसी 70 से 80% करके अपना प्रॉफिटेबल ट्रेड बना सकता है। तो दोस्तों अगर आप भी अपनी एक्यूरेसी 70 से 80% करना चाहते हैं और अगर आप भी अपना ट्रेड प्रॉफिटेबल बनाना चाहते हैं तो जल्दी से जाके इस कोर्स को ज्वाइन करिए। आपको मेरी वेबसाइट पे जाना है w w w dot chartanalysis dot.
dot in वहाँ पे जाइए, यूज़र आईडी क्रिएट करिए, वहाँ पे लॉगिन करिए, आपकी वो ओटीपी पासवर्ड आएगा वो डालिए और वहाँ से कोर्स परचेज कर सकते हैं। कोर्स की फीस मात्र सेवन ट्रिपल नाइन है, आपको वन टाइम पेमेंट करनी है, उसके बाद मैं आपसे एक रुपया भी नहीं लूंगा और उसके साथ साथ आपको 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स लाइफ टाइम के लिए मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आपको कोई डाउट, कोई क्वेरी होती है तो डायरेक्टली आप मेरे से बात कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको अपने पर्सनल Telegram Channel पे ऐड करूंगा। मेरे दो चैनल है, एक पब्लिक चैनल, एक प्राइवेट चैनल। तो मैं आपको अपने प्राइवेट चैनल में भी ऐड करूंगा। जो ये चैनल है वो एक तरीके से आपका स्कैनर का काम करेगा, स्टॉक सिलेक्शन का काम करेगा। तो इसके साथ साथ मैं आपको संडे को फ्री वेबिनार भी दूंगा, तो उसका मैं कोई भी चार्ज आपसे नहीं लूंगा। तो पेमेंट आपको वन टाइम करनी है और फैसिलिटी आपको लाइफ टाइम के लिए मिलेगी। लास्ट में दोस्तों बात करना चाहूँगा, जैसे कि कुछ स्टॉक थे जिसमें कुछ पैटर्न्स बने थे और वो बाद में रिकवर हो गए थे जब लास्ट में हमने देखा। तो एक चीज़ और है दोस्तों कि जब भी बाजार में कोई मेजर फॉल होता है, बाजार बहुत तेज़ी से नीचे गिरा, तेज़ी से नीचे गिरने के बाद क्या होता है कि आपको 30 मिनट का चार्ट पे काम करना है कि बाजार में बहुत तेज़ी आई और उसके बाद आपको 30 मिनट का चार्ट देखना है। तो जैसे कि आज बाजार तेज़ी से गिरा था और 30 मिनट के चार्ट पे बहुत जगह बुलिश हरामी Candlestick pattern बने थे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज सीमेंस में भी बना था ये वाला पैटर्न, सीएससी में बना था जिसमें हमने ट्रेड लिया था, बीपीसीएल में भी बताया था, उसमें भी कुछ पैसे आए थे हमें। तो इस चीज़ का दोस्तों आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर आप कोर्स करेंगे तो उसमें मैंने आपको डिटेल में समझाया हुआ है। तो एक चीज़ और है, मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप एक अच्छे ब्रोकर को ढूंढ रहे हैं, जो एक अच्छा जेन्युइन ब्रोकर है, जिसकी फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी है, जो मार्जिन भी अच्छा देता है और हैंगिंग की प्रॉब्लम भी नहीं होती, तो दोस्तों अपना एक अकाउंट ना Angel Broking में जल्दी से खुलवा लीजिए। मेरा यकीन मानिए, अगर आप मेरे पे ट्रस्ट करते हैं तो आप एक Angel Broking में अपना डीमेट अकाउंट ओपन करवा लीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आपका ऑलरेडी डीमेट अकाउंट है Angel Broking में तो किसी फैमिली मेंबर का आप डीमेट अकाउंट ओपन करा लीजिए वहाँ पे। इसके साथ साथ दोस्तों आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपका किसी और अदर ब्रोकर के पास भी डीमेट अकाउंट है तब भी एक Angel Broking में डीमेट अकाउंट ओपन करा लीजिए। अब आप बोलेंगे भैया इतने एंजल को इतना प्रमोट क्यों कर रहे हो, उसका रीज़न ये है दोस्तों, बहुत जेन्युइन ब्रोकर है, बहुत अच्छी फैसिलिटी है इसकी, इसकी हैंगिंग की प्रॉब्लम नहीं होती इस सॉफ्टवेयर में। मैं कई बार कई लोगों की क्वेरीज आती है, वो कहते हैं जी मैं अपना Profit बुक कर रहा था, पता चला जी सॉफ्टवेयर हैंग हो गया, मेरा फलाने फलाने ब्रोकर के साथ ये अकाउंट है, जी मेरा उस डिस्काउंट ब्रोकर के पास अकाउंट है, मैं ट्रेड बना रहा था और वो हैंग ही हो गया जी, ट्रेड ही नहीं ले रहा। ऐसी चीज़ों से बचना है ना तो अपना एक अकाउंट Angel Broking के साथ ओपन करवा लीजिए। तो दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक है Angel Broking का, उसको सिर्फ आपको क्लिक करना है। एक फॉर्म आएगा जिसमें आपका नाम, मोबाइल नंबर, आपका पैन कार्ड ये पूछेगा, वो आप डालिए, आपका डीमेट अकाउंट 4 से 5 घंटे में ओपन हो जाएगा और वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। इसके साथ साथ अगर आप मेरे लिंक के थ्रू अगर अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन कराते हैं तो आपको मैं संडे के जो वेबिनार है, जो मैं हर संडे वेबिनार करता हूँ, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।